हाई फ्रेंज आज काया से सिंदी में आप सब का स्वागत है मैं हूँ आकेटेक निहारा और आज हम बात करेंगे ऐसे तीन टिप्स और ट्रिक्स की जिससे होगा आपके गेस बेटरूम का कम्प्लीट मेकोवर बहुत से लोग इस उलजन में है कि अपने गेस बेटरूम को कैसे डिजाइन करें ताकि वो उसे पूरी तरह यूज कर सके अगर आप उन में से एक है तो ये वीडियो खास आपके लिए है इंटीर डिजाइन से रिलेटेड और जानकारी के लिए हमें फेस्बूक और इंस्ट क्या ने से बीकैस बेटरूम का प्लाइन जिसमें हैं पैसेच वह बेटरूम का दरवाजा अगे guest bedroom का attached toilet अब देखते हैं furniture placement इस guest bedroom में आप देख सकते हैं एक fixed double bed, side tables, TV unit, wardrobe या अलमारी, dressing table और window seating इस planning के वज़े से इस room में और कोई भी activity आड़ करना बहुत ही मुश्किल है अब जब हमने देख लिये एक typical guest bedroom plan के limitations तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारे तीन tips tip नमबर एक ये है कि आप किसी normal bed के जगा पर murphy bed या folding bed इस्तमाल करें जो अभी market में available hardware के साथ maintain करना और operate करना बहुत ही easy है और ये bed fold होने के बाद आपको bedroom में काफी सारी जगा मिल जाएगी अगर आपका guest bedroom आपके master bedroom के बगल में है तो आप बीच के दिवार में एक दरवाजा बना सकते हैं जिससे जब guest ना हो तो वो बन जाएगा आपके master bedroom का extension लेकिन ये करते से में बहुत ज़रूरी है कि आप किसी structural engineer या architect की सलाले ताकि अनजाने में आप से या आपके contractor से building के किसी भी structural member को जैसे कि beam या column को कोई भी damage ना हो टिप नमबर दो ये है कि आप कम से कम storage के लिए plan कीजिए और अगर TV unit आड करना चाहते हैं तो वो भी आप आड कर सकते हैं अब आते हैं आखरी और सबसे exciting tip की तरफ जो है आपकी मन चाहिए activity को बेडरूम में आड करना हमारे क्लाइन के requirement थी कि ये रूम जब entertainment चाहिए तब entertainment रूम जैसे यूज़ हो जब study करना हो यह office का काम करना हो तब workspace जैसे यूज़ हो और जब guest आए तब guest bedroom जैसे इस्तमाल कर सकें जैसे इंट्रेस्टिंग वीडियों के लिए हमारे की जैसे इसे इंट्रेस्टिंग वीडियों के लिए हमारे चानल को subscribe करना ना भूलिए नीचा आपको red color का button दिखेगा subscribe का उसके उपर click कीजे उसके बाजू में जो bell का icon है उसके उपर भी click कीजे ताकि हर time हम एक नया वीडियो अपलोड करें तो आपको उसका notification मिल जाएगा और हम हमेशा एक दूसरे के साथ जोड़े रहेंग अगले आफ़े मिलेंगे एक नए इंट्रेस्टिंग topic को लेकर तब तक के लिए बाए